मधुमेह का रोग हो या हाई ब्लडप्रेशर या फिर किडनी स्टोन, सब में दवा के रूप में काम आते हैं आम के पत्ते। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आम हर किसी का पसंदीदा फल है, बच्चे हो या बूढ़े, हर कोई इसको बड़े शौक से खाता है। मगर क्या आप जानते हैं कि आम ही नहीं, इसके पत्ते भी किसी औषधि से कम नहीं है। इसके पत्तों में एंटीऑक्सीडेंट गुण, विटामिन ए, विटामिन बी और विटामिन सी होते हैं, जो अच्छे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आज हम आपको आम की पत्तियों को सेवन करने का तरीका और इससे होने वाले फ़ायदों के बारे में बताएंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे बेल आइकन को जरूर दबा देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। अगर आप शुगर के मरीज हैं तो आम के पत्तों को सेवन करें। आम के पत्तों को सुखाकर उसका पाउडर बना लें, फिर रोजाना एक चम्मच खाएं। इससे धीरे-धीरे आपका शुगर लेवल कंट्रोल में होने लगेगा। आपको जानकर हैरानी होगी कि आम के पत्तों से ब्लडप्रेशर की समस्या दूर होती है। आम के पत्ते को उबाल लें और नहाने वाले पानी में आम के पत्ते डालकर नहाएं। इससे आपको ब्लडप्रेशर की समस्या से निजात मिलेगी। अस्थमा के रोगियों के लिए आम के पत्तों का काढ़ा किसी औषधि से कम नहीं है। रोजाना ये काढ़ा पीने से आपको अस्थमा से राहत मिलेगी। अगर आपको हिचकी आती है तो दिन में एक से दो हिचकी आना तो ठीक रहती है, मगर इससे ज़्यादा अगर हिचकी आने लगें तो आम की पत्तियों को उबाल लें और उसके पानी से गरारे करें। गरारे करने से कुछ ही देर में आपको फ़र्क दिखाई देने लगेगा। अगर आपको किडनी की पथरी है तो आम की पत्तियों से किडनी और गुर्दे की पथरी दूर होती है। इसके लिए रोजाना पत्तियों से बने पाउडर को पानी के साथ पीने से पथरी की समस्या ठीक हो जाती है। आज के समय में तीन व्यक्ति पेट की समस्या से परेशान हैं। पेट की परेशानी से राहत पाने के लिए आम की पत्तियों का इस्तेमाल करें। आम के पत्तों को रात भर पानी में भिगो कर रखें और सुबह उठकर उसको छान कर पी लें। इस पानी को पीने से पेट की परेशानियां दूर हो जाएंगी। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी आम के पत्तों के फ़ायदे के बारे में और उसको कैसे इस्तेमाल करना है इसके बारे में। उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ भी इसको शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठा सके। आप अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।